हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है टाटा स्टील लिमिटेड के द्वारा, ये बम्पर भर्ती का एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस इन्होंने नहीं मांगा, तो आप में से किसी भी बच्चे को टेंशन नहीं लेनी। एंड यहाँ पे परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगा। वैसे भी टाटा स्टील हमेशा जब भी वैकेंसी निकालती है, मैक्सिमम वैकेंसी परमानेंट Job पे ही रहती है। आप हमेशा लाइफ टाइम तक कंपनी में काम कर सकते हैं, कंपनी आपको कभी भी यहाँ पे निकालेगी नहीं। साथ ही साथ यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है, मेल फीमेल दोनों टाइप के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात की जाए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो भी एलिजिबल है, ऑल ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच में तो भी आप एलिजिबल है। और अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है किसी भी ब्रांच में तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपका सिलेक्शन रहेगा, सबसे पहले तो आपका एक असेसमेंट होगा और ये असेसमेंट आपका ऑनलाइन रहेगा, इसको आप घर पे बैठ कर आराम से दे सकते हैं। असेसमेंट आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, इसमें पास होना ज़रूरी है। उसके बाद अगर आप इसको क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपका इंटरव्यू रहेगा। अब इंटरव्यू के दो राउंड होते हैं, यहाँ पे पहला आपका टेक्निकल राउंड होता है, दूसरा आपका एचआर राउंड होता है। दोनों के बारे में आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। मात्र 900 प्लस लाइक का हमने टारगेट रखा है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके ज़रूर से बता देना, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा। आपको बताना है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, और कौन से लोकेशन में अभी आप Job सर्च कर रहे हैं। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा दी है कनेक्ट विथ मी का। अगर आपको वहाँ पे सिंपली क्लिक करना है तो आपके सामने ये टैब ओपन होगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस आइकन पे क्लिक करके आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम करते हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, Job लोकेशन आपको कौन सा देखने को मिलेगा, सैलरी कितना मिलेगा और कंपनी आपको कौन-कौन से अदर बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाएगी। ये सारी चीज़ें हम वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे नौकरी डॉट कॉम पे, जहाँ पे उन्होंने Job वैकेंसी डाली है। अब ये वैकेंसी डाला गया यहाँ पे Tata steel technical service limited के द्वारा। यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। अब ये technical service limited Tata steel, ये आपका TATA STEEL ग्रुप का एक पार्ट है। आप यहाँ पे स्टार रेटिंग देख सकते हैं कि जो कंपनी में कैंडिडेट काम करते हैं, जो कंपनी में एम्प्लॉय काम करते हैं, वही यहाँ पे रेटिंग देते हैं। कंपनी के कल्चर को देख के, कंपनी के इन्वायरमेंट को देखते हुए यहाँ पे रेटिंग देते हैं। अब यहाँ पे बात की जाए, ये आपका जो पोजीशन रहेगा क्रेन ऑपरेटर के पदों के लिए वैकेंसी है। किसी टाइप का एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो आपका रहेगा यहाँ पे वो आपका तीन लाख रुपए आपका सीटीसी देखने को मिलेगा और ये आपका स्टार्टिंग सीटीसी यहाँ पे रहने वाला है। अगर यहाँ पे दो तीन साल तक आप काम कर लेते हैं तो आपको और भी बढ़िया सैलरी यहाँ पे मिल जाएगी। एंड यहाँ पे Job लोकेशन जो आपका रहेगा जमशेदपुर झारखंड का Job लोकेशन आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे बात करते हैं Job डिस्क्रिप्शन के बारे में। यहाँ पे आपका ईओटी क्रेन ऑपरेटर के पदों के लिए वैकेंसी है एंड यहाँ पे आपका आयरन एंड स्टील प्लांट के अंदर कंपनी यहाँ पे काम करती है और ये आपका एक फुल टाइम परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगा। और मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में भी बताया था कि ये Job आपका एक फुल टाइम परमानेंट Job की कैटेगरी में आता है। अब यहाँ पे ग्रेजुएशन नहीं मांगा, मतलब कि अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी एलिजिबल है, और अगर आपने यहाँ पे BTECH कर रखा है या फिर आपने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ट्रेड एलिजिबल है, ऑल ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल आपको देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे जो आपका मैक्सिमम सीटीसी रहता है वो आपका 3.6 एलपी आपको देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे आपका तीन साढ़े तीन लाख रुपए एनुअल सीटीसी आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे कंपनी आपको बेनिफिट्स और पर्क प्रोवाइड करवाती है। अब क्या क्या ये कंपनी आपको देती है, सबसे पहली बात Job ट्रेनिंग आपको मिलता है, क्योंकि स्टार्टिंग Job का रहेगा वो आपका ट्रेनिंग का पोजीशन रहेगा, crane operator trainee as a काम करेंगे। उसके अंदर आपको Job ट्रेनिंग आपको मिलेगी। अब ये Job ट्रेनिंग आपका एक साल का रहेगा, जो कि यहाँ पे सेशनल के अंदर डिवाइड रहता है। इसमें आपका यहाँ पे डिवाइड रहता है, जैसे कि दो वीक की अलग ट्रेनिंग मिलेगी, तीन वीक का अलग ट्रेनिंग मिलेगा, तो ऐसे यहाँ पे आपका डिवाइड रहता है। उसके अलावा कंपनी आपको हेल्थ इंश्योरेंस देती है, ये आपका लगभग चार साढ़े चार लाख रुपए के बीच में हेल्थ इंश्योरेंस आपको मिलता है। सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग कंपनी आपको देती है। ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी, जैसे कि आपको यहाँ पे एकोमोडेशन मिलता है तो वहाँ पे आपको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी भी कंपनी आपको पे करती है। यहाँ पे ऑफिस से घर, घर से ऑफिस आपका कंपनी ही पे करेगी। बस फैसिलिटी इन द सेंस आपको मिल जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे एजुकेशन असिस्टेंस मिल जाता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे बच्चे रहते हैं जिन्होंने आईटीआई कर रखा होता है लेकिन वो आगे पढ़ना चाहते हैं, लेकिन अगर घर की सिचुएशन ठीक नहीं है, उनको Job करनी पड़ रही है, तो वो क्या करते हैं कि आपका Tata steel technical service limited वाले आपको ये एजुकेशन असिस्टेंस प्रोवाइड करवाते हैं। आप आगे अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। जिन्होंने आईटीआई कर रखा है वो डिप्लोमा कर सकते हैं, और जिन्होंने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है वो BTECH कर सकते हैं, और जिन्होंने BTECH कर रखा है वो यहाँ पे एमटेक कर सकते हैं। और ये जो आपको करवाते हैं डिप्लोमा, BTECH या एमटेक, ये आपका एक इंडिया की टॉप यूनिवर्सिटी से करवाते हैं। जैसे कि आपका यहाँ पे एमआईटी हो गया, एमआईटी से भी करवाते हैं, बिट्स पिलानी से करवाते हैं। तो यहाँ पे ये बहुत बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट से आपको यहाँ पे diploma, B B tech, M M tech, ये आपका एजुकेशन असिस्टेंस आपको प्रोवाइड करवाते हैं। अब मैंने आपको क्या कर रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनकी ये इन्होंने जो यहाँ पे पोस्ट डाला है इसका लिंक दे रखा है। सिंपली आपको वहाँ पे क्लिक करना है, आपके सामने टैब ओपन होगा, ऊपर अप्लाई का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आपको इसको अप्लाई करना है। लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है कि आपका अकाउंट यहाँ पे नौकरी डॉट कॉम पे होना ज़रूरी है। आप अपना अकाउंट नौकरी डॉट कॉम पे क्रिएट कर लीजिए। मैक्सिमम बच्चों का अकाउंट नौकरी डॉट कॉम पे होता है, जो Job यहाँ पे सर्च कर रहे होते हैं उनका अकाउंट होता है। लेकिन वहाँ पे भी इस मिस्टेक क्या आती है कि आपने यहाँ पे जब नौकरी डॉट कॉम पे अकाउंट को क्रिएट कर रखा होता है तब आपको वहाँ पे एक रिज्यूमे अपलोड करना पड़ता है। तो आपने वहाँ पे रिज्यूमे अपलोड कर रखा होगा, आप देखेंगे तो वहाँ पे आपका रिज्यूम अपलोड होगा, तो आपको उस रिज्यूम को वहाँ से डिलीट करना है। अगर आप इस Job के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने जो एक साल पहले, डेढ़ साल पहले या फिर आपने छः सात महीने पहले अगर अकाउंट क्रिएट किया है तो उस समय आपने रिज्यूम अपलोड किया होगा, तो पुराना जो रिज्यूम है वहाँ से वो डिलीट करना है। वो डिलीट करने के बाद आपको एक नया रिज्यूमे बनाना है। अब नया रिज्यूमे कैसे बनाएंगे, आप सबसे पहले कैनवा डाउनलोड करेंगे, ठीक है। ऐसे बहुत सारे ऐप हैं, वैसे नॉर्मली आप कैनवा के थ्रू रिज्यूम बना सकते हैं, बहुत सी बहुत ही ईजी टू यूज़ है, आप आराम से बना सकते हैं, ठीक है ना। इसमें ज़्यादा आपका दिमाग नहीं लगेगा। आप नॉर्मली यूट्यूब पे देखेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा। अगर आपके पास मोबाइल है तो भी इसका ऐप आता है, और अगर आपके पास लैपटॉप है तो भी इनकी वेबसाइट है, ठीक है ना। तो आप वहाँ पे क्या है ना कि बहुत सारे फॉर्मेट अवेलेबल है रिज्यूमे के, तो आप कोई बढ़िया फॉर्मेट लेके वहाँ पे एडिट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अगर आपको ये सब कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप यूट्यूब पे सर्च करना how to create a resume by Canva, तो वहाँ पे बहुत सारे क्रिएटर के वीडियो आएंगे, उनमें से एक आधे क्रिएटर का वीडियो देख लेना, समझ लेना रिज्यूम कैसे बनाना है, कैसे उसको डाउनलोड करना है। अब जब आपने रिज्यूम अपने डिवाइस के अंदर अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लिया, तो यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है नौकरी डॉट कॉम पे। नौकरी डॉट कॉम का ऐप अगर आप डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे आपको रिज्यूम अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। जो पुराना रिज्यूम डाला है उसको डिलीट करना है और नए रिज्यूम को वहाँ पे अपलोड कर देना है। जब रिज्यूम बना रहे हैं तो वहाँ पे बढ़िया स्किल को मेंशन करिएगा। अगर आप यहाँ पे टेक्निकल यहाँ पे पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि आप स्टील प्लांट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो स्टील प्लांट से रिलेटेड स्किल वहाँ पे मेंशन करिएगा। बहुत सारे बच्चों के यहाँ पे दिमाग में ये रहता है कि मैं अगर कंप्यूटर साइंस लाइक यहाँ पे मेरे को अगर सी आता है, सी प्लस प्लस आता है, जावा आता है, पाइथन आता है, तो अगर ये सारी स्किल आप अपने रिज्यूम के अंदर मेंशन कर रहे हैं और अगर आप कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि ये वहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप आईटी सेक्टर में अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे ये ज़रूरत है, वहाँ पे आपके रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन अगर आप किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं, प्रोडक्शन कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं और वहाँ पे आप जूनियर इंजीनियर की पोजीशन पर अप्लाई कर रहे हैं जो कि आपका नॉन आईटी डिपार्टमेंट है, तो वहाँ पे ये सारे स्किल काम में नहीं आएगी। मैक्सिमम एक्सेल आएगा, आपका पावर पॉइंट आएगा, एम एस ऑफिस आएगा, बाकी ये आपका C, C plus plus, Java, Python ये वहाँ पे काम नहीं आएगी क्योंकि वो आईटी सेक्टर नहीं है। तो आपको अपने रिज्यूम को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा और इसके हिसाब से बनाना पड़ेगा। जैसे कि अभी आप Tata steel technical service limited में अप्लाई कर रहे हैं और क्रेन ऑपरेटर की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे इन्होंने ज़रूर दे रखा होगा, आप देख सकते हैं ये आपका की स्किल दे रखा है। तो ये की स्किल आपको वहाँ पे मेंशन करनी ज़रूरी है और जो जिन बातों को मैंने आपको बताया है उनका आपको ध्यान रखना है। फिर भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई सवाल है, कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हैं, किस लोकेशन में सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।